नमस्कार दोस्तों, आज अपन बात करते हैं Pimples को कैसे रोकें। Pimples को रोकने के तरीके ताकि Pimples हो ही नहीं, तो इसके लिए क्या तरीके हैं, चलो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले अपन देखते हैं Pimples होते क्या हैं। Pimples होते क्या हैं, इसे देखने से पहले अपने को देखना है एक पाइलोसिबेसियस यूनिट, यानी स्किन के जो छिद्र होते हैं उसमें क्या होता है। तो स्किन के जो छिद्र हैं इसकी संरचना दिखाई गई है। ये स्किन का छिद्र है और इसमें यह दिखाया गया है, यह एक हेयर है, ये बाल दिखाया गया है और बाल है, ये बाल की जड़ है और इस बाल के पास से ये सीबेसियस ग्लैंड जहाँ से सीबम बनता है और ये सीबम बन करके इधर से निकलता रहता है और ये स्किन के ऊपर आता रहता है, जिसको अपन बोलते हैं ऑयल। तो ये ऑयल ग्लैंड होती है, ये ऑयल यहाँ से बनता रहता है ऑयल ग्लैंड से और ये ऑयल इधर से निकलता रहता है। ये नॉर्मल स्ट्रक्चर है एक स्किन का छिद्र और स्किन के छिद्र के अंदर यहाँ पे अगर कोई ब्लॉक हो गया या ये सीब ज़्यादा बन रहा है तो इसकी वजह से यहाँ पे ये इन्फ्लामेशन होने लग जाता है। तो जिसकी वजह से ये देखो यही Pimples है, ये जो दिख रहा है आपको ये Pimples है। चार मुख्य कारण है। क्या कारण है चार मुख्य? उसमें से पहला कारण है सीबम का ज़्यादा बनना, इंक्रीज सीबम प्रोडक्शन, यानी स्किन है उसके अंतर्गत ऑयल ज़्यादा बनना। अपनी जो स्किन है ऑयल स्किन है उसके अंदर Acne होने की संभावना या Pimples होने की संभावना ज़्यादा होती है क्योंकि ऑयल ज़्यादा बनता रहता है। दूसरा है hyper cornification of pilosebaceous duct, यानी डेड सेल ज़्यादा बनती रहती है, डेड सेल निकलती नहीं है, तो यहाँ पर क्या होता है हाइपर कॉर्निफिकेशन हो जाता है। तो इसकी वजह से जो स्किन के जो छिद्र हैं वो बंद हो जाते हैं, तो इसकी वजह से Pimples बनने लग जाते हैं। तीसरा कारण है बैक्टीरिया। ये जो छिद्र है इसके अंदर से यहाँ पे बीच के अंदर इन्फेक्शन होने लग जाता है बैक्टीरिया का, तो इसकी वजह से यहाँ पे ये इन्फ्लामेशन हो जाता है, इन्फेक्शन होने लग जाता है, पस फॉर्मेशन होने लग जाता है, जिसकी वजह से Pimples बनने लग जाते हैं। चौथा कारण है इन्फ्लामेशन। तो ये पाइलोसिबेसियस ग्लैंड है, इसके अंदर इन्फ्लामेशन हो गया तो इसकी वजह से Pimples हो जाते हैं। इन्फ्लामेशन किसी भी कारण से हो सकता है, कोई दवाई ली अपन ने उसकी वजह से इन्फ्लामेशन होने लग जाता है, कोई मैकेनिकल कारण हो, स्किन ज़्यादा इरिटेट हो रही हो तो उसकी वजह से इन्फ्लामेशन होने लग जाता है, या ऑयल है वो छिद्र से बाहर नहीं निकलता तो उसकी वजह से इन्फ्लामेशन होने लग जाता है, या सीबम बहुत ज़्यादा बन रहा है, ऑयल ज़्यादा बन रहा है तो उसकी वजह से इन्फ्लामेशन होने लग जाता है। Pimples को रोकने के तरीके, तो अब Pimples को कैसे रोकें? Pimples को रोकने के तरीके, तरीका first, keep your face clean. आपका जो चेहरा है उसको क्लीन करना है, क्योंकि आप स्किन को क्लीन करेंगे, जितने भी आप बार बार क्लीन करते रहेंगे तो इसकी वजह से आपके जो छिद्र हैं वो ओपन रहेंगे, बंद नहीं होंगे, छिद्र क्लोग नहीं होंगे, और क्लोग नहीं होंगे तो इसकी वजह से आपको Pimples होने की संभावनाएँ कम रहती है। तो ना हैंड वॉश करने के बाद में आपको फेस को क्लीन करना है, क्योंकि अगर आप डायरेक्ट क्लीन करते हैं तो इससे आपके स्किन जो हैंड के जो बैक्टीरिया हैं वो फेस पे चले जाते हैं और इस और वो फेस से स्किन के छिद्रों में चले जाते हैं, जिससे Acne होने की संभावनाएँ ज़्यादा रहती है।
गुनगुने पानी से अपने चेहरे को क्लीन करना है। पानी है वो ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए और पानी ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए। कितनी बार क्लीन करना है उसकी फ्रिक्वेंसी क्या होनी चाहिए, तो आपको कम से कम तीन चार बार क्लीन करना है चेहरे को दिन में। एक बार सुबह उठते ही क्लीन करना है, उसके बाद में आप ऑफिस वगैरह कहीं कार्य के लिए जा रहे हो तो उससे आने के बाद में क्लीन करना है, और नाइट को सोने से पहले आपको फेस को अच्छे से गुनगुने पानी से क्लीन करना है। नाइट को क्लीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आपको बहुत ज़्यादा बार भी क्लीन नहीं करना है और कम बार भी क्लीन नहीं करना है, क्योंकि आप चेहरे को बार बार क्लीन करते रहेंगे तो इसकी वजह से आपकी स्किन है वो ड्राई होने की संभावना ही रहती है, और आप कम बार क्लीन करेंगे तो आपकी अगर स्किन ऑयली है तो आपको Acne होने की संभावनाएँ बढ़ जाती है। क्लीन करने के लिए आपको सोप का यूज़ नहीं करना है, क्योंकि सोप है वो एल्कलाइन होती है और एल्कलाइन से आपकी स्किन की जो पीएच है वो डिस्टर्ब होने की संभावना ही रहती है। तो क्लीन करने के लिए आप नॉर्मल फेस वॉश काम में लीजिए। फेस वॉश क्लीन करने के लिए आपको फेस वॉश काम में लेनी है। फेस वॉश सबसे पहले आपको नोज़ को, फोरहेड को, यहाँ से आपको अच्छे से अंगुलियों से टिप्स हैं आपकी जो अंगुलियों की जो फिंगर टिप्स हैं वहाँ से आपको अच्छे से फोरहेड और नोज़ के ऊपर अच्छे से लगाना है और आपको रबिंग नहीं करनी है क्लीन करते समय। इसके बाद में आपको गुनगुने पानी से आपको अच्छे से वॉश करना है। फेस वॉश काम में लेने से पहले आपको नॉर्मल पहले गुनगुने पानी से धोना है, देन आपको फेस वॉश से क्लीन करना है। फेस वॉश है वो बहुत ज़्यादा बार भी काम में नहीं लेनी है और फेस वॉश कम भी काम में नहीं ले लेनी, क्योंकि फेस वॉश का अत्यधिक इस्तेमाल करने की वजह से आपकी स्किन है वो ड्राई होने की संभावना होती है, जिसकी वजह से स्किन इरिटेट होगी और स्किन इरिटेट होगी तो आपके सीबम या ऑयल का सिक्रेशन है वो बढ़ जाएगा। इसी प्रकार से आपको कम करेंगे तो ऑयल है वो स्किन के ऊपर वो अच्छे से क्लियर नहीं होगा, आपकी स्किन के पोर्स हैं वो क्लोग हैं तो वो ओपन नहीं होंगे, उसकी वजह से आपको Acne होने की संभावना रहती है। स्किन के टाइप के अकॉर्डिंग आपको फेस वॉश काम में लेना है। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आपको ऑयल फ्री फेस वॉश काम में लेना है। बेंजोइल पेरोक्साइड, सैलिसिलिक एसिड आदि हो, एवं आपकी स्किन ड्राई है तो आपकी स्किन के अंदर aloe vera and hyaluronic acid content हो, और आपकी स्किन अगर सेंसिटिव है तो इसके अंदर का जो इंग्रेडिएंट है वो इरिटेटिंग वगैरह नहीं हो, एलर्जी करने वाले नहीं हो। तो फेस वॉश सेलेक्ट करते समय आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है। नंबर तीन, स्क्रबिंग। आपको स्क्रबिंग बहुत ज़्यादा बार भी नहीं करनी है और कम बार भी नहीं करनी है। ज़्यादा बार करेंगे आप स्क्रबिंग तो इसकी वजह से आपकी डेड स्किन है वो तो निकल जाएगी, लेकिन इस आपकी जो स्किन की जो थिकनेस है वो कम होने लग जाती है और आपकी इसकी वजह से स्किन इरिटेट होने लग जाती है और सीबम है वो रिफ्लेक्स है वो ऑयल का सिक्रेशन बढ़ जाता है। तो आपको बहुत ज़्यादा बार स्क्रबिंग नहीं करनी है, सप्ताह में कम से कम एक या दो बार स्क्रबिंग करनी है। एक्सफोलिएशन बहुत ज़्यादा बार करेंगे तो भी आपको Acne होने की संभावना नहीं रहती है, क्योंकि रिफ्लेक्स ऑयल का सिक्रेशन बढ़ जाता है स्किन के अंदर।
चार नंबर पे black head and white head. अगर आपके चेहरे के ऊपर ब्लैक हेड और वाइट हेड है, ये वाइट हेड दिखा रखे हैं, इस प्रकार के ब्लैक हेड है। वाइट हेड क्यों बनते हैं? क्योंकि स्किन के जो अंदर इन्फ्लामेशन हो रहा है, इन्फेक्शन होता है, इसकी वजह से पस हो रहा है तो वो दिखता है, तो वो वाइट कलर का होता है, तो ये वाइट हेड बन रहा है। और ये जो ब्लैक हेड है, ये ब्लैक हेड क्यों बन रहे हैं? क्योंकि आपके पोर्स हैं उसके अंदर जो सीबम है वो बाहर एनवायरनमेंट के ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आ गया है और इसकी वजह से इसका कलर ब्लैक हो गया ऑक्सीडाइज होने के बाद, तो ये ब्लैक हेड बन गया और ये वाइट हेड बन गया। तो दोनों को रिमूव करने के लिए आपके स्किन के जो छिद्र हैं, पोर्स हैं, उनको ओपन करने के लिए आपको एक फेस वॉश जिसमें बेंजोइल पेरोक्साइड, सैलिसिलिक एसिड हो, इनका यूज़ करें ताकि आपकी स्किन के जो पोर्स हैं वो ओपन हो जाएं और इनसे आपको आपको एक जो black head and white head है वो आपके ठीक हो जाएंगे। तो आप फेस वॉश काम में लीजिए, बेंजाइल पेरोक्साइड और salicylic acid containing face wash काम में लें ताकि आपके जो black head and white head है वो नहीं हो और जो हो गए हैं वो ठीक हो जाएंगे। अगर आपकी स्किन ऑयली है, ऑयली स्किन है वो पिंपल प्रोन स्किन होती है, इसलिए ऑयली स्किन को पिंपल प्रोन स्किन भी बोलते हैं। ऑयली स्किन है तो इसके लिए आपको कोई भी कॉस्मेटिक प्रोडक्ट वगैरह लेना हो, ब्यूटी प्रोडक्ट लेना हो तो वो ऑयल फ्री होना चाहिए। तो स्किन जो आपका कॉस्मेटिक प्रोडक्ट चूज़ करते समय आपको देखना है कि आपकी स्किन अगर ऑयली है तो आपको ऑयल फ्री प्रोडक्ट काम में लेना है, और अगर आपकी स्किन है वो ड्राई स्किन है तो आपको ऑयल बेस्ड स्किन प्रोडक्ट है वो काम में लेना है। तो डाइट फॉर Acne प्रिवेंशन, बहुत बार देखा गया कि जो शुगर ज़्यादा खा रहे हैं, फैट ज़्यादा खा रहे हैं और विटामिन ए, सी, ई और एंटीऑक्सीडेंट जिनकी डाइट में कम हो रहा है, बैलेंस डाइट नहीं ले रहे हैं, तो उसके अंतर्गत Acne होने की संभावना ज़्यादा रहती है। तो अपनी डाइट के अंदर vitamin A, vitamin C, vitamin E आदि एंटीऑक्सीडेंट, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स युक्त जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं युक्त फूड है वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाएं। आपकी डाइट के अंदर dairy product, refined carbohydrate, milk, chocolate, fried food, sugar आदि नहीं हो, इनको कम से कम इस्तेमाल करना है। ज़्यादा हो सके इनको अवॉइड करें और vitamin A, C, E antioxidant युक्त फूड है वो आप ज़्यादा से ज़्यादा खाएं, बैलेंस डाइट खाएं और शुगर वगैरह, ऑयल वगैरह, फैट वगैरह, पिज़्ज़ा, बर्गर ये नहीं खाएं आप। मेकअप रिमूवल, नाइट को सोने से पहले मेकअप को रिमूव करना बहुत ज़रूरी होता है। तो आपको अच्छे से नाइट को सोने से पहले मेकअप को रिमूव करना ना भूलें, क्योंकि अगर आप मेकअप रिमूव नहीं करेंगे तो आपके जो स्किन के जो छिद्र हैं वो क्लॉग हो जाएंगे और क्लॉग होने की वजह से जो ऑयल बन रहा है ऑयल ग्लैंड के अंदर वो बाहर नहीं निकलेगा और उसकी वजह से Pimples होने की संभावना ही रहती है। तो आप नाइट को सोने से पहले अच्छे से क्लींसर क्लींसर से अपने मेकअप को रिमूव करें।
नंबर आठ, हेयर कॉस्मेटिक प्रोडक्ट खरीदते समय आपको ध्यान रखना है कि आपकी स्किन किस टाइप की है। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आपको oil free hair cosmetic product काम में लेने हैं, और अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आपको ऑयल बेस काम में लेनी है। और अपने जो हेयर है वहाँ पे क्या है, ऑयली जो हेयर प्रोडक्ट है वो कम से कम काम में लेने हैं, जैसे ऑयल वगैरह है वो कम यूज़ में लेना है, ताकि वो इसकी जो चेहरे की जो स्किन है, फोरहेड की जो स्किन है, वहाँ पे हेयर है वो कॉन्टेक्ट में रहते हैं, तो वहाँ पे Acne होने की संभावना ही ज़्यादा रहती है। तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रखें कि आप बालों के ऊपर हेयर ऑयल कम से कम यूज़ में लें। Number nine, frequent habit of touch of the face. आप चेहरे को बार बार टच ना करें। चेहरे चेहरे को हाथों से बार बार टच करने की वजह से आपकी जो स्किन है चेहरे की वो इरिटेंट हो जाएगी, उसमें इन्फ्लामेशन हो जाता है, उसमें इन्फेक्शन हो जाता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने की संभावना रहती है, जिसकी वजह से Acne होने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ती है। Acne पॉपअप, आपके जो Acne हो गए हैं उनको आपको पॉपअप नहीं करना, उसको पिचका करके उसको उसमें जो पस बनी है उसको नाखूनों से सुबा करके, उसको नाखूनों से दबा करके या पिचका से पिचका करके उसको बाहर नहीं निकालना है। इसकी वजह से आपके जो Acne है वो फ्लेयर अप होने की संभावना रहती है, आपको स्कारिंग होने की संभावना रह जाती है, जिसकी वजह से आपका चेहरा ख़राब होने की संभावना रहती है। तो आपको जो Acne हो रखे हैं उसको पॉपअप नहीं करना है। पॉपअप करेंगे तो आपको इन्फ्लामेशन फ्लेयर अप हो जाएगा, स्कारिंग होने की संभावना रहती है, तो आपको ये ध्यान रखें। ग्यारह नंबर, सनस्क्रीन। आप बाहर जा रहे हो तो आपको सनस्क्रीन लगाना बिल्कुल ना भूलें। सनस्क्रीन लगा रहे हैं तो सनस्क्रीन आपको एक ब्रॉड सनस्क्रीन काम में लेनी है। ड्राई स्किन के लिए ऑयल बेस्ड सनस्क्रीन और ऑयली स्किन के लिए ऑयल फ्री सनस्क्रीन काम में लेनी है। तो सनस्क्रीन का चुनाव करते समय ये ध्यान रखना है कि आपकी सनस्क्रीन है वो ब्रॉड स्पेक्ट्रम सनस्क्रीन हो, U V A and U V B दोनों से प्रोटेक्ट करती हो। ऑयली स्किन के लिए oil free sunscreen and dry skin के लिए ऑयल बेस्ड सनस्क्रीन खरीदें। नंबर बारह, स्ट्रेस मैनेजमेंट। स्ट्रेस की वजह से Acne बढ़ते हैं, इसलिए आपको स्ट्रेस मैनेजमेंट करने के लिए बहुत सारी एक्टिविटीज़ करनी है, जैसे योगा वगैरह कर सकते हो आप, मेडिटेशन कर सकते हो आप, एक्सरसाइज कर सकते हो आप, म्यूजिक सुन सकते हो आप, डांस कर सकते हो आप, लाफ्टर शो ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी वजह से आपको स्ट्रेस मैनेजमेंट हो। स्ट्रेस नहीं होगा तो उसकी वजह से Acne फ्लेयर अप नहीं होंगे। कीप your skin hydrated. अपनी स्किन को अच्छे से हाइड्रेट रखिए, प्लेंटी ऑफ वाटर है वो इनटेक करना, आपको खूब सारा लिक्विड लेना है दिन के अंदर, जिसकी वजह से आपको Acne है वो कम से कम हो।
Number fourteen, antioxidant diet. तो अपनी डाइट के अंदर vitamin C, vitamin A, vitamin E शामिल कर दीजिए, जो कि एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। एंटीऑक्सीडेंट युक्त डाइट है वो अपने फूड के अंदर लेना है। रेगुलर एक्सरसाइज कीजिए ताकि आपको Acne नहीं हो। Thank you दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें।